आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास और समाचार पत्र, पूछे गए प्रश्न उत्तर, प्रथम स्तर। प्रश्न एक, गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया? उत्तर, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। प्रश्न दो, गुलामगिरी का लेखक कौन है? उत्तर, ज्योतिबा फूले। प्रश्न तीन, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ में संकलित है? उत्तर, आनंद मठ में। प्रश्न चार, तमिल, उर्दू, अंग्रेजी तथा गुजराती में से किस भाषा में दी इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छापा जाता था? उत्तर, उर्दू भाषा में। प्रश्न पांच, poverty and the un British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखी? उत्तर, दादा भाई नौरोजी ने। प्रश्न छह, किसने निकास का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? उत्तर, दादा भाई नौरोजी ने। प्रश्न सात, एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ किसने किया था? उत्तर, होम रूल पार्टी ने। प्रश्न आठ, भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन था? उत्तर, हिंदू पैट्रियट। प्रश्न नौ, नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियट के संपादक कौन थे? उत्तर, हरिश्चंद्र मुखर्जी थे। प्रश्न दस, स्वदेश वाहिनी के संपादक कौन थे? उत्तर, के रामकृष्ण पिल्ले। प्रश्न ग्यारह, गांधी का प्रिय गीत वैष्णव जन तो किसने रचा था? उत्तर, नरसिंह मेहता। प्रश्न बारह, the Indian war of independence नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? उत्तर, वी डी सावरकर। प्रश्न तेरह, किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जिह्वा नहीं बल्कि मन है? उत्तर, महात्मा गांधी ने। प्रश्न चौदह, भारत कोकिला किसे कहा जाता है? उत्तर, सरोजनी नायडू को। प्रश्न पंद्रह, किसे भारतीय बिस्मार्क के रूप में माना जाता है? उत्तर, वल्लभ भाई पटेल को। प्रश्न सोलह, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स किसने आरंभ किया? उत्तर, लॉर्ड डलहौजी ने। प्रश्न सत्रह, प्रिजन डायरी किसने लिखी है? उत्तर, जयप्रकाश नारायण ने। प्रश्न अठारह, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? उत्तर, भगत सिंह ने। प्रश्न उन्नीस, गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा था? उत्तर, भगवत गीता। प्रश्न बीस, सिखों की पवित्र पुस्तक आदि ग्रंथ का संकलन किसने किया था? उत्तर, गुरु अर्जुन देव ने। प्रश्न इक्कीस, यंग इंडिया और हरिजन के संपादक कौन थे? उत्तर, महात्मा गांधी। प्रश्न बाईस, उपन्यास नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? उत्तर, मधुसूदन दत्त ने। प्रश्न तेईस, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित गीत जन गण मन सर्वप्रथम जनवरी 1912 ईस्वी में किस नाम से प्रकाशित हुआ था? उत्तर, भारत विधाता के नाम से। प्रश्न चौबीस, गांधी जी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? उत्तर, सुभाष चंद्र बोस ने। आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास और समाचार पत्र। पूछे गए प्रश्न उत्तर, द्वितीय स्तर।
प्रश्न एक, स्वतंत्रता पूर्व अवधि में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य उद्देश्य क्या था? उत्तर, छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति हेतु शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता। प्रश्न दो, ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? उत्तर, चार्टर अधिनियम 1813। प्रश्न तीन, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? उत्तर, सर विलियम जोन्स। प्रश्न चार, वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना किसने की थी? उत्तर, जोनाथन डंकन ने। प्रश्न पांच, हंटर कमीशन की रिपोर्ट में किस विकास पर विशेष जोर दिया गया? उत्तर, प्राथमिक शिक्षा के विकास पर। प्रश्न छह, सैडलर आयोग किससे संबंधित है? आयोग उत्तर, शिक्षा से संबंधित है। प्रश्न सात, लॉर्ड मैकाले किससे संबंधित है? उत्तर, अंग्रेजी शिक्षा से। प्रश्न आठ, भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास, बंबई की स्थापना किस वर्ष में हुई? उत्तर, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। प्रश्न नौ, किसके सतत प्रयत्नों से बंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई? उत्तर, डी के कर्वे। प्रश्न दस, शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया? उत्तर, 1917 ईस्वी में। प्रश्न ग्यारह, डेविड हेयर एवं अलेक्जेंडर डफ के साथ मिलकर किसने कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की? उत्तर, राजा राम मोहन राय ने। प्रश्न बारह, किसने भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए प्रबल रूप में वकालत की थी? उत्तर, मदन मोहन मालवीय ने। प्रश्न तेरह, किस अंग्रेज ने सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? उत्तर, चार्ल्स विल्किंस ने। प्रश्न चौदह, भारत का पहला समाचार पत्र कौन था? उत्तर, बंगाल गजट। प्रश्न पंद्रह, किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी? उत्तर, वेलेजली ने। प्रश्न सोलह, किसने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट का प्रवर्तन किया? उत्तर, लॉर्ड लिटन। प्रश्न सत्रह, किस गवर्नर जनरल के समय भारतीय भाषा प्रसार अधिनियम या वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट समाप्त किया? उत्तर, लॉर्ड रिपन के समय में। प्रश्न अठारह, फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को कौन प्रकाशित करते थे? उत्तर, राजा राम मोहन राय। प्रश्न उन्नीस, 1880 के दशक में इंडियन मिरर अखबार का प्रकाशन कहाँ से होता था? उत्तर, कलकत्ता से। प्रश्न बीस, सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की? उत्तर, स्वामी दयानंद सरस्वती ने। प्रश्न इक्कीस, गदर पत्र का प्रथम अंक किस भाषा में प्रकाशित हुआ? उत्तर, उर्दू भाषा में।